अजमेर के सैंत तत्वाओं इस जो प्रतियोगिता में जो शीर्षक रखा गया है वो है नारी के विविद्ष रूप कि हम नारी के बारे में क्या सोचते हैं वो उसको जो जो चार खात्राइब आए गाए वो अपनी बहावनाओं को चित शीट पे उके रेंगे और इस प्रतोगिता में पांच एक हजार रुपे के जो प्राइज रखे गए हैं वो देश की जानी मानी चितरकार कलावित जॉक्टर वीर बाला भावसार की इस मृती में रखे गए हैं इस कम्मेशन में करीब सतर एंट्री अभी तक आ चुकी हैं अभी भी स्टार्थ हो चुगा है और एंट्री अभी भी आ रही हैं इसमें अजमेर के जितने भी कॉलेज हैं where pink इंग के चाट शात्रा है यह राज्के कन्या मा विद्याल में ही होग्रा है मैं डॉक्टर अर्ष्णा, एसो सीट प्रोफेसर, गॉर्मेंट गल्स कॉलीग अजमेर. और इसमें जजमेंट के लिए हमारे सीनियर आर्टिस्ट जो है अजमेर के, डॉक्टर अनुपम जी भटनागर, डॉक्टर वीना और डॉक्टर मन्जु पर्यार रहेंगे. और यह जो प्रतियोगिता है, यह राजकी करनेया महाविद्याले अजमेर के अंदर आयोजित की जा रही है, जिसके लिए मैं यहां की जो प्राचार्य डॉक्टर मन्जुला मिश्रा जी, उनका मैं धन्यवाद देती हूँ, कि उन्होंने हमें अकादमी की और से प्रतियोगि उनका भी मैं धन्यवाद देती हूँ, इसका उद्देशी देखिए महीला दिवस के उपलक्ष में कराई जा रही है, तो हमारा उद्देशी यह है कि जो हमारे चात्र चात्रा है, वो नारी को किस स्वरूप में देखते हैं, देखिए हम ये अलग-अलग टाइप से कि वो कि रूप में नारी को किस तरीके से देखते हैं, वो एक वर्किंग वूमेन की रूप में किस तरीके से देखते हैं, उनकी किस तरीके से नारी को देखके कलपना हैं, उसको हम चितरों के माध्यम से देखेंगे, बिलकुल दिये जाएंगे, प्राइस जो है वो राजकी कन्य महाविद्दाली की सहा अचारिया अर्चना डॉक्टर अर्चना जी जो है उनकी गुरू है कलाविद वीर बाला जी उनकी इस्मृति के अंदर वो एक एक हजार के पांच पुरसकार इसके अंदर स्पॉंसर कर रही है किते बच्चे भाग ले रहे हैं अभी तक हमारे पास में 75 बच्चे भाग लेट रहे हैं क्या बना रहे होगी वही बता रहे हैं कि उनके नजडिये से नारी का क्या सवरोप हो सकता है ममता चौहान सदस्य राजस्तान ललितकला अकादमी किते अपयों शर्ण सवरोप क्वेश्भा लेट रहे हैं क्या है